किसी को बोलो आप ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए चले जाओ तो आगे से स्टूडेंट कहता नहीं सर हम कनाडा जाएंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया पीआर नहीं देता। ऑस्ट्रेलिया पीआर नहीं देता इसलिए हमने ऑस्ट्रेलिया नहीं जाना, हमने कनाडा जाना है जहां पर हमें पीआर मिल जाती है। क्यों वीजा नामंजूर हो रहा है? क्योंकि हम पीआर लेने के लिए जा रहे हैं, हम पढ़ने के लिए नहीं जा रहे। हमारे जितने भी भाई बहन जा रहे हैं, यहां से बड़ी बड़ी बातें हम कागज पे लिख के देते हैं। पांच से दस पेज की एसओपी लेते हैं ऑस्ट्रेलिया वाले कि भाओ भाई बताओ तुम हमारी कंट्री में क्यों आना चाहते हो, तुम्हारे माता पिता क्या काम करते हैं, तुम हमारी कंट्री में क्यों आना चाहते हो, ये पढ़ के तुम्हें क्या फायदा होगा। हम बड़ी बड़ी बातें लिखते हैं, मैं भारत में आके दुकान खोलूंगा, कंपनी में काम करूंगा, मेरी दो लाख रुपए तनख्वाह होगी, मैं पढ़ने के लिए जा रहा हूं, श्रीमान जी मुझे वीजा दिया जाए। जब भी वो तुम्हें वीजा दे देते हैं, तुम वहां उतरते ही क्या कहते हो कि नहीं नहीं हमने तो इसको चेंज कराना है, हमने डिग्री में नहीं पढ़ना, हमें डिप्लोमा चाहिए। क्यों चाहिए भाई? यहां से जितने स्टूडेंट जा रहे हैं हर कोई जाके डिग्री छोड़ के डिप्लोमा ले रहा है। एक माँ बाप को पूछा कि आपने ऑस्ट्रेलिया क्यों भेजना बच्चा, वो कह रहे जी ऑस्ट्रेलिया हमारे भाई बहन है, सब कहते हैं यहाँ पैसे अच्छे बन जाते हैं, तो आपको वर्क वीजा अप्लाई करना है अगर आपको पैसे कमाने का वीजा अप्लाई करना है। यदि आप Study Visa ले रहे हैं तो आप पढ़ने के लिए जा रहे हैं। आज ऑस्ट्रेलिया के पास डेटाबेस है आपका, आपकी बिरादरी के लोग क्या करने गए वहां पे, उन्होंने क्या किया, आपके गांव से आपके रीजन से लोग क्या करने जाते हैं, किसी को पढ़ने का वीजा मिलता है, कितने लोग पढ़ाई खत्म कर लेते हैं। मुश्किल से दो चार पांच परसेंट लोग होते हैं जिनको जो कोर्स दिया गया होता है उसको कंप्लीट करते हैं। हम ऑस्ट्रेलिया जाते हैं कि हमें डिग्री में वीजा मिल जाए और हम डिप्लोमा में चेंज कर लें। जब हम ऑस्ट्रेलिया पहुंच जाते हैं हमारे ऊपर ऑनशोर के कानून लागू होते हैं। ऑनशोर में हम हायर एजुकेशन से वोकेशनल एजुकेशन में ट्रांसफर ले लेते हैं, जिस वजह से बड़े दुखी हैं वो आप लोगों से, और उसका खामियाजा अभी आने वाली जनरेशन को भुगतना पड़ रहा है। यदि आप ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने गए थे तो क्या आपने वो पढ़ाई खत्म करी? अभी बहस का मुद्दा है, किसी से पूछेंगे अगला बोलेगा जी अगर मैंने पढ़ना होता तो मैं इंडिया में पढ़ लेता, मैं यहां पढ़ने थोड़ी आया था।
किसी को पूछो आपने कोर्स क्यों चेंज किया, अगला आगे से कहता है जी मैं पीआर नहीं थी जी उस कोर्स में, मुझे तो एजेंट ने बेवकूफ बना के भेज दिया कि तुम बिजनेस में चले जाओ, यहाँ तो पीआर है जी वोकेशनल कोर्स में, यहाँ तो इलेक्ट्रिशियन का कोर्स कर लूंगा, पेंटर बन जाऊंगा तो पीआर हो जाएगी। याद रखिए, आप आने वाली नस्लों के लिए, आने वाले लोगों का भविष्य खराब कर रहे हैं जो लोग वहां जाके कॉलेज और कोर्स चेंज कर रहे हैं। आज आप सोने के भी बन जाओ तो भी वीजा नहीं है आपको। ये बड़ी बड़ी Refusal दे रहे हैं, एक ही लाइन में सबको लगा के एक ही गोली से सबको मार रहे हैं। धड़ाधड़ Refusal आ रही है। अगर किसी ने सौ डाले हैं तो सौ रिफ्यूज है, किसी ने दस डाले हैं तो दस रिफ्यूज है, किसी ने एक डाला तो एक भी रिफ्यूज है। आज आप किसी एजेंट के पास जाइए, बोलिए मुझे ऑस्ट्रेलिया जाना, बोलो ना ना भाई ऑस्ट्रेलिया वीज़ा नहीं देता। क्यों नहीं देता? क्योंकि हम पढ़ने नहीं जा रहे, कारोबार है उनका, वीजा वो आज भी देने के लिए तैयार हैं यदि हमारे माता पिता के पास पैसा है जोड़ा हुआ हमारी पढ़ाई के लिए। हम तो भैया कर्जा लेके बाहर जा रहे हैं, कर्जा उतारेंगे जाके, फिर भाई बहन को बुलाएंगे, फिर वर्क परमिट लेके पीआर के लिए जाएंगे। याद रखिए, ऑस्ट्रेलिया आपको डेटाबेस से वॉच कर रहा है। आपका हर हरकत, जो जो कोर्स लिया आपने, जैसे जैसे आपके भाई बहनों ने इसको यूज करा, आज हर चीज का रिजल्ट सामने है। यदि किसी कोने से भारत के आप पढ़ने के लिए जा रहे हैं तो आपके पास पैसा और आपके नंबर और आपकी इमिग्रेशन हिस्ट्री देखते हैं वो। कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि कनाडा से वीजा रिफ्यूज हो गया और अब आप ऑस्ट्रेलिया की जहाज में बैठना चाहते हो। ये आपको समझ जाना है कि यदि आप अपना बच्चा ऑस्ट्रेलिया भेजना चाहते हैं, जिस कोर्स में दाखिला हुआ है वो कोर्स को पढ़ना पड़ेगा और वो कोर्स खत्म होगा तो आपको वापस आना पड़ेगा। ऐसा सिस्टम बना के समझ के चलेंगे तो वीजा मिलेगा। यदि वहां जाते ही उतरते ही आपको यह है कि हाँ मैं तो कमर्शियल कुकरी का कोर्स ले लूं, मैं तो अकाउंटिंग का कोर्स ले लूं, मेरी उसी में पीआर है, तो बेड़ा गर्क आप अपना भी कर रहे हो और आने वाले नस्लों का भी कर रहे हो। जो लोग अभी पैदा ही नहीं हुए उनके लिए क्या छोड़ के जा रहे हो। एक ऐसा टैग कि आप पढ़ने नहीं आते, आप काम करने आते हो। आज ऑस्ट्रेलिया पहले वाला ऑस्ट्रेलिया नहीं रह गया। They don't bother. आज की सरकार ने बहुत बड़ा प्रमाण दे दिया कि तुम जाओ भाड़ में, हम तो पढ़ने के लिए वीजा देंगे और पढ़ने वाले को देंगे, चाहे तुम आठ बैंड लेके आ जाओ, चाहे तुम नाइन्टी परसेंट नंबर लेके आ जाओ, जब तक तुम्हारे माता पिता की पंद्रह बीस लाख रुपया आमदनी का प्रूफ नहीं मिल रहा, जब तक तुम्हारे बैंक में पुराने पैसे नहीं हैं, वो नहीं वीजा देने वाले अब आपको। यदि आप चाहते हैं ऑस्ट्रेलिया भेजना, ये दो चार छह महीने लगेंगे आपको अपना प्रोफाइल बनाने में। जिनके बच्चे दसवीं में पढ़ रहे हैं, अभी से तैयारी शुरू करोगे तो दो साल बाद आपका बच्चा ऑस्ट्रेलिया जाएगा। कल आपने आईलेट का पेपर दिया, आपके बैंड नहीं आए 6 EACH, आपका कनाडा का सपना चकनाचूर हो गया और आप समझते हैं भाई चलो अब अब वो ऑस्ट्रेलिया वाला जहाज खड़ा है, उसमें बैठते हैं, क्या पता ये जहाज में बैठ के हमारे सपने साकार हो जाएं। ऑस्ट्रेलिया सिर्फ और सिर्फ जेन्युइन प्रोफाइल, जेन्युइन माता पिता के प्रोफाइल और जेन्युइन तरीके से पढ़ने वाली पढ़ाई पे वीजा दे रहा है। पैसा चाहिए उनको आपका, उनका धंधा है ये, बट उनको गंद नहीं इकट्ठा करना कि जो लोग पढ़ने की नीयत से नहीं जा रहे, सिर्फ पैसे कमाने की नीयत से जा रहे हैं। आज भर भर के Refusal आ रही है। आपकी भी अगर Refusal आ चुकी है तो थोड़ा सा संभल जाइए। आपका Refusal हो गया, मेरे पास आइए, आपकी Refusal पढ़ के दिखाऊंगा। छह महीने बाद अप्लाई कर लेना, वीजा मिल जाएगा। कम से कम छह महीने साल लगा के अपना प्रोफाइल बिल्ड कर लो। एक घोड़े पे सवार आके बोलेंगे कि नहीं भाई मैं तो घोड़े पे सवार हूं, मुझे यहीं से पकड़ा दो, मैं तो रोड से जा रहा हूं, मैं तो ड्राइव थ्रू से ही ले लूंगा जी, बर्गर वहीं पे खा लूंगा। ये समय नहीं रह गया। आज छह महीने साल लगेंगे तैयारी करने में। आपका ऑस्ट्रेलिया का रिफ्यूज हुआ है, मैं लेके दूंगा वीजा, लायक बनाएंगे आपको उस वीजा के, छह महीने से साल लगेगा। यदि कनाडा से रिफ्यूज है तो भी दोबारा वीजा मिलता है, बट उसके लिए आपको अपना प्रोफाइल बिल्ड करना पड़ता है। तैयारी की जरूरत है। आपको दही भी जमाना होता है ना, तो रात को दूध को गर्म करके उसमें जाग लगा के छोड़ते हैं, तो बारह घंटे बाद जाके दही पैदा होता है, दही बनता है। एक बच्चे को आने में नौ महीने लगते हैं। तो वीजा तो ये घुड़सवार की तरह थोड़ी है कि घोड़े घोड़े के ऊपर बैठे और गए एजेंट के पास और धड़म करके आपका वीजा लगा दिया। Refusal बहुत ज्यादा है। वीजा उसको मिलेगा जो ईमानदार है, जिसको पढ़ने जाना है, जिसके माता पिता के खाते में पैसे पड़े हैं। समझ लगती है। आइए आपको बताएंगे आपकी प्रोफाइल कैसे वीजा प्रोफाइल बनेगी और कैसे आप वीजा लेंगे। आज वीजा Refusal का सबसे बड़ा रीजन ये है कि आप पढ़ने नहीं जा रहे, आपने जो फंड शो करे हैं वो नए हैं, आपके माता पिता की आमदनी पांच लाख की तो रिटर्न होती है यार, आपकी पांच लाख की रिटर्न मतलब चालीस पैंतालीस हजार रुपये आपका महीने का कमाई है। चालीस पैंतालीस हजार में रोटी खानी मुश्किल होती है, आप बच्चा ऑस्ट्रेलिया कैसे भेज लेंगे यार?
हर महीने दो लाख रुपया खाने पीने के लिए चाहिए, लाख सवा लाख रुपया ट्यूशन फीस होगी। यदि बच्चे की पढ़ाई पे तीन चार लाख रुपया महीना खर्चना है तो आमदन भी तो पच्चीस पचास लाख रुपया साल की होनी चाहिए। हम तो भरते हैं जी, वो रिटर्न तो हम भरते हैं, कितने की भरते हैं? वो जी हम तो नील की भरते हैं जी। कितनी आमदन है आपकी? पंद्रह लाख रुपया है जी साल की। दिखाओ रिटर्न, ये पांच लाख की मेरी है, पांच लाख की बीवी की है, पांच लाख की पिताजी की है। टैक्स देंगे तो वीजा मिलेगा। संभलिए, रिफ्यूज हुआ है, दोबारा मिलेगा वीजा। ये छह महीने लगेंगे कागज पूरे करने में। कन्विंसिंग स्टेटमेंट ऑफ पर्पज बनाइए, खुद सारी फाइल को स्टडी करिए, कहां पे गलती थी उसको पूरा करिए, वीजा।